नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, मुझे पता है कि आप अपने जीवन काल में बहुत ही दुखी हो, मुसीबतों से बाहर नहीं निकल पा रहे हो। दोस्तों, आपको बता दें कि अब अगर एक बार मुसीबत में चल जाए तो दोस्तों वहां से आपको उम्मीद की नई किरण नहीं दिखती, जिससे आप अपने जीवन काल को दोबारा संभाल सके। जी हाँ दोस्तों, अंदर से आपको अभी भी घुटने से महसूस हो रही है कि कब हमारी यह परेशानियां खत्म हो जाएगी, कब हमें इस दुखों से छुटकारा मिलेगा। तो दोस्तों अब वक्त आ गया है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके जीवन काल में सारी परेशानियां खत्म ना हो जाए, सारे दुखों का निवारण ना हो जाए तो दोस्तों फिर कहना। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आज की इस वीडियो में हम आपकी जीवन काल की सारी परेशानियों का उपाय बताने वाले हैं। आखिर कौन सा वजह है जो कि यह दुख आपका खत्म नहीं हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों कुल बारह राशियों में से आप एक ऐसे राशि हैं जिनको सबसे ज्यादा दुख झेलने पड़ रहे हैं। दोस्तों पिछले कई सालों में आपका जीवन बिल्कुल ही शून्य जैसा हो गया है। दोस्तों आप अपने जीवन काल में अच्छी तरह से चैन की नींद नहीं ले पाए हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको हमेशा यह चिंता होती रहती है कि कब हम इन परेशानियों से मुक्ति पाएंगे, कब हमारे ये दुख के दिन खत्म होंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों इस वीडियो में हम आपके जीवन काल के सारे दुखों की, सारी परेशानियों की और सारी तकलीफों की जो दोस्तों आपके जीवन काल में लगातार कई वर्षों से चली आ रही है, दोस्तों उन सभी का समाधान बताने वाले हैं। कैसे आप इनसे बच सकते हैं, कौन-कौन से उपायों को आपको करना चाहिए ताकि आप इनसे उभर जाएं। साथ ही दोस्तों आपको कौन सी विशेष बातों को ध्यान रखना चाहिए ताकि आप दोबारा इस मुसीबत में ना पड़े। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। साथ ही साथ दोस्तों आप इनमें सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि ऐसे में आपको किन-किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान महाबली हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय हनुमान जय श्री राम दिखेंगे, दोस्तों हनुमान और श्री राम जी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। तो दोस्तों जरूर लिखिए और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक अच्छे ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी। दोस्तों श्री कृष्ण जी कहते हैं कि अपने जीवन की तुलना किसी के साथ नहीं करनी चाहिए, अपने जीवन की तुलना किसी के साथ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सूर्य और चंद्रमा के बीच कोई तुलना नहीं। जब जिसका वक्त आता है तब वो चमकता है।
इसी के साथ कर्मों से डरिए, ईश्वर से नहीं, क्योंकि ईश्वर माफ कर देता है लेकिन कर्म कभी नहीं माफ करता। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं, श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से सहमत हैं, तो दोस्तों एक लाइक अवश्य करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ शुरुआत करते हैं। दोस्तों आप लोगों ने अपने जीवन काल में पिछले समय अंतराल में हर समय को झेला है, हर दुख तकलीफ का सामना किया है और अपने जीवन काल में अच्छा भी देखा है, तो आप अपने जीवन में बुरा भी देखा है। दोस्तों आप अपने जीवन में खुशियां जहां देखी है वहीं अपने जीवन में गम भी अपने देखा है। दोस्तों पिछले समय अंतराल में आपने उम्मीद भी रखी है, आपने यह उम्मीद भी लगाए बैठे हैं कि आने वाला हमारा कल बहुत ही अच्छा होने वाला है। आपने सोचा है कि आने वाला समय हमारी किस्मत जरूर बदलेगी और आप अपने मन में ये सोचते रहते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि अपने पिछले समय अंतराल में यह भी सोचे हैं कि आने वाला समय में हमें बेहतरीन परिणाम जरूर देखने को मिलेगा। साथ ही आपको बता दें कि दुख में, दर्द में, चाहे आप जितने भी तकलीफ में क्यों ना हो, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट हमेशा बनी रहती है। लेकिन दोस्तों यह बात भी बिल्कुल सत्य है कि आप लोगों ने कोशिश करने पर भी कोई कसर नहीं छोड़ी। आपसे जितना हो सका, आप जितना प्रयास कर सकते थे, आपने पूरा प्रयास किया है। पूरे मन से, उम्मीद की गहराइयों से आपसे जितना हो सका, आप जितना प्रयास कर सकते थे, आपने पूरा प्रयास किया। पूरे मन से, उम्मीद की गहराइयों से आपने सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत, पूरे जी जान से मेहनत की है। लेकिन दोस्तों अभी भी आपके कुछ महत्वपूर्ण सपने हैं जो आज भी पूरे नहीं हो पाए हैं, आज भी अधूरे हैं। कभी आप अकेले में बैठते हैं तो ये सोचते हैं कि आप अपने जीवन में जो आप बनना चाहते हैं, जहां पर आप पहुंचना चाहते थे, वहां पर अभी भी पहुंच नहीं पाए हैं, जिनके लिए आप पूरी कोशिश भी कर रहे हैं। तो दोस्तों वह कौन सी वजह है, कौन सी कारण है जिससे आपको सफलता अभी तक नहीं मिल पाई है? तो दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि पहला कारण है कि धोखा। जी हाँ दोस्तों, आप अपने जीवन में जिनके ऊपर विश्वास करते हैं, जिनके सहायता कर उनको आगे बढ़ाते हैं, जिनको आप अपने सारी जानकारियां दे देते हैं, वही लोग आपको धोखा भी दे देते हैं और आपको नुकसान हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसी के साथ ही हम आपको बता दें कि दोस्तों आप कोई भी कार्य करते हैं तो उसमें जल्दबाजी और उतावले से कार्य कर देते हैं, उसके कारण भी आप अपने मंजिल को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं और आपके जीवन में खराब स्थिति का निर्माण हो रहा है। लेकिन दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि जो बीत गया सो बीत गया, अब उस पर आपको विचार करने की जरूरत नहीं है।
उसे आप ठीक नहीं कर सकते। लेकिन एक बात तो सच है कि बीता हुआ समय आपको बहुत कुछ सिखा गया है और आपने जरूर कुछ अच्छा अनुभव किया होगा। आपने देखा है कि बुरे वक्त में किसने आपका साथ दिया है, अपनों के बीच में कौन अपना है और कौन पराया है, कौन सा तारीफ करता है और कौन बीच में रहकर अच्छी बातें करते हैं और पीठ पीछे कौन बुराई करते हैं। अब आपको सभी प्रकार की सीख को लेने के बावजूद जीवन में आगे बढ़ने की जरूरत है और अब आप आगे जानते हैं कि आपको कैसे परिणाम देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अब अपने जीवन में अच्छे बुरे वक्त में बहुत कुछ अनुभव कर लिया, बहुत कुछ सीख लिया और दोस्तों बहुत सारे परेशानियों को झेल लिया। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि यह समय अवधि में आपको परेशानियों का अंत होगा। आपको ऐसा महसूस होगा कि आपने पिछले समय में जो भी गमाया है यह समय आपको मिल रहा है। दोस्तों अब आपका बुरा वक्त अब धीरे-धीरे समाप्त हो रहा है।
दोस्तों, आपकी मेहनत और सूझबूझ से यह समय कोई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे। कुल मिलाकर सुखद समय व्यतीत होगा। दोस्तों, पाँच से दस दिनों के अंदर में दोस्तों आपके किस्मत में एक बहुत बड़ी खुशखबरी देखने को मिलेंगे, जिससे कि दोस्तों आपके पूरे घर में, पूरे परिवार में खुशी से नाच उठेंगे। आज आपकी कोई महत्वपूर्ण इच्छा भी पूरी होगी। पारिवारिक दायित्व को बहुत अच्छे निभाने में समक्ष भी रहेंगे। युवा वर्ग किसी प्रतियोगिता की तैयारी में प्रयासरत रहेंगे और सफलता भी आपको जरूर ही मिलेगी। दोस्तों, इन दिनों में भगवान श्री राम जी के आशीर्वाद से आपके पुराने काम हल हो जाने से मानसिक और आत्मिक सुकून मिलेगा तो आप अपने अंदर गजब और आत्मविश्वास महसूस करेंगे। पुराने मित्रों से भेंट मुलाकात होगी तथा किसी विशेष मुद्दे पर विचार विमर्श भी होगा। उधार दिया हुआ पैसा हासिल होगा। दोस्तों, इनके साथ साथ आपको कोई सपना भी साकार करने का उचित समय है। आपकी प्रतिभा उभर कर सामने आएगी। कोई सपना साकार करने का उचित समय है। इनके साथ साथ विपरीत परिस्थितियों में भी आप अपनी मेहनत द्वारा अपने अधिकतर कार्यों को करने में आप सफल भी होंगे। स्वयं के व्यक्तित्व में सकारात्मक बदलाव लाने का प्रयास सफल रहेगा। के साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। दोस्तों, कुछ लोग स्वार्थ की भावना से आपके लिए मुश्किलें खड़ी करने का प्रयास करेंगे। हालांकि विरोधी चाहकर भी आपका कुछ अहित नहीं कर सकता है, क्योंकि दोस्तों श्री राम का आशीर्वाद अब आपके ऊपर पड़ने वाले हैं। विपरीत परिस्थितियों में अपने गुस्से और जीत पर काबू रखें। मन में तरह तरह के नकारात्मक विचार आएंगे। दोस्तों ध्यान रखें कि दूसरों पर विश्वास करने की बजाय अपने निर्णय खुद ही लें। किसी घनिष्ठ मित्र अथवा संबंधी से वाद विवाद होने पर दुखी का अनुभूति होगी। पारिवारिक लोगों के बीच खुशी भरा समय व्यतीत होगा। दाम्पत्य संबंधों में भी मधुरता की स्थिति रहेगी। दोस्तों व्यापारिक बदलाव संबंधी कामों में सफलता मिलेगी और लक्ष्यों के प्रति ध्यान रहेगा। साथ ही नए व्यवसायिक संबंध बनेंगे। कर्मचारियों के साथ मीटिंग करने के अच्छे नतीजे सामने आएंगे।
दोस्तों, बिजनेस में भी कोई नया काम शुरू करने की योजना बन रही है तो दोस्तों उस पर और अधिक सोच विचार करने की जरूरत है। हालांकि आपके काम पूरे हो जाएंगे। दोस्तों, व्यावसायिक गतिविधियां व्यवस्थित रहेगी। आत्मविश्वास और मेहनत के साथ की गई शुरुआत संपर्कों को भी और अधिक मजबूत करेगी। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात कर लें तो जीवन साथी के साथ भावनात्मक संबंधों में और अधिक मजबूती आएगी। प्रेम संबंधों में किसी अन्य व्यक्ति की वजह से मनमुटाव हो सकता है, इनका दोस्तों ध्यान रखें। आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो मौसमी परेशानियां हावी रहेगी। इसमें अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। घरेलू तथा आयुर्वेदिक इलाज आपको जल्द ही स्वस्थ करेंगे। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं और भगवान श्री राम की फोटो या मूर्ति स्थापित करें। इसके बाद सर्वप्रथम भगवान श्री गणेश जी को स्नान कराएं, वस्त्र अर्पित करके गंध पुष्प अक्षत से पूजन करें। उसके बाद भगवान श्री राम जी को पंचामृत से स्नान करवाएं। दोस्तों, आपके सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगे। दोस्तों, यह उपाय करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगे। दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग केसरिया है और भाग्यशाली अंक तीन है। दोस्तों, भगवान श्री राम जी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।